तो hey guys welcome back new video. तो गाइस इस वीडियो में आज हम कंपैरिजन करेंगे Samsung Galaxy M51 और OnePlus के Nord का। तो गाइस ये जो दोनों स्मार्टफोन है वो आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ में देखने के लिए मिलते हैं। तो इस वीडियो में हम दोनों स्मार्टफोन का साइड बाय साइड कंपेयर करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा स्मार्टफोन आपके लिए बेस्ट होगा अगर आपका बजट पच्चीस हज़ार रुपये है। तो आप ये वीडियो अंत तक जरूर देखें और अगर आप चैनल पर नहीं आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा ले ताकि आप आने वाले अपडेट को मिस ना करें। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर ले दोनों ही स्मार्टफोन की प्राइस की। तो गाइस जो OnePlus का Nord है उसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है वो आपको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से स्टार्ट होती है, जिसमें आपको सिक्स जी बी की रैम, सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज मिलती है। और उसके बाद आपको twenty seven thousand nine hundred ninety nine rupees में eight G B RAM one twenty eight G B वाला वेरिएंट मिलता है। और जो हायर वेरिएंट है वो twelve G B RAM two fifty six G B वाला है, जिसकी प्राइस थर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो गाइस जो सैमसंग का M51 है उसमें आपको दो वेरिएंट देखने के लिए मिलते हैं, एक सिक्स जी बी की रैम वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज जिसकी प्राइस आपको पच्चीस हज़ार रुपये मिलती है। एक हायर वेरिएंट मिलता है जिसमें आपको एट जी बी की रैम वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज मिलती है, उसकी प्राइस आपको सत्ताईस हज़ार रुपये मिलती है। तो प्राइस का डिफरेंस आपको दोनों में मिल जाता है। बट जो सैमसंग का M51 है उसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है वो पच्चीस हज़ार से है, जबकि OnePlus के Nord की स्टार्टिंग प्राइस भी पच्चीस हज़ार से स्टार्ट होती है। बट OnePlus के Nord में आपको सिक्स जी बी की रैम सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज मिलती है, जबकि सैमसंग के M51 में आपको सिक्स जी बी की रैम वन ट्वेंटी एट जी बी की स्टोरेज मिलती है। तो यहाँ पर सैमसंग का M51 clear winner है प्राइस के मामले में और स्टोरेज के मामले में। और उसके बाद हम बात करें दोनों स्मार्टफोन के डिस्प्ले के साइज़ की, तो OnePlus का जो Nord है उसमें आपको सिक्स पॉइंट फोर फोर इंचज़ की एक full H D plus wide display मिलती है, जहाँ पर आपको एक एमोलेड पैनल मिल जाता है और इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। जबकि Samsung Galaxy M51 में आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचज़ की एक full H D plus wide display मिलती है, जहां पर आपको सुपर एमोलेड प्लस वाला पैनल देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पर जो सुपर एमोलेड प्लस वाला पैनल है वो आपको काफ़ी ज़्यादा ओल्ड देखने के लिए मिल जाता है। और मैं आपको बता दूं कि 2011 में सैमसंग ने सुपर एमोलेड प्लस वाली टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस किया था और उन्होंने जो अपना पहला स्मार्टफोन लॉन्च किया था जिसमें आपको सुपर एमोलेड प्लस वाला पैनल मिलता था वो सैमसंग गैलेक्सी S2 था। तो आपको सैमसंग की S series में S2 नाम का एक स्मार्टफोन देखने के लिए मिलता था जिसमें आपको सुपर एमोलेड प्लस वाला पैनल देखने के लिए मिलता है। और वो जो स्मार्टफोन था वो 2011 में रिलीज़ किया गया था। तो आप सोच लो कि जो सैमसंग का M51 है उसमें आपको बहुत ही पुराना ओल्ड पैनल देखने के लिए मिल जाता है, बट इसकी जो क्वालिटी होगी वो आपको ठीक ठाक सी देखने के लिए मिल जाएगी। जबकि OnePlus के Nord में आपको सुपर एमोलेड पैनल ही मिल जाता है और इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है, जबकि Samsung Galaxy M51 में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलता, आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है जो आपको इसके पावर बटन में देखने के लिए मिल जाएगा। तो डिस्प्ले के मामले में आपको OnePlus का Nord अच्छा देखने के लिए मिलता है क्योंकि इसमें आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है और जो डिस्प्ले की क्वालिटी होगी वो आपको काफी अच्छी देखने के लिए मिल जाएगी। और रही बात दोनों स्मार्टफोन के कैमरास की, तो सैमसंग का जो M51 है उसमें आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है पीछे वाली साइड, जहां पर जो मेन कैमरा सेंसर है वो 64 मेगापिक्सल का है, जिसमें आपको सोनी का IMX682 का सेंसर मिल जाता है। जबकि OnePlus के Nord में आपको 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा मिलता है, जहां पर आपको सोनी का IMX586 का सेंसर मिल जाता है। बारह मेगापिक्सल का आपको एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाता है M51 में, फाइव मेगापिक्सल का डेप्थ और फाइव मेगापिक्सल का मैक्रोस मिल जाता है। और जो वन प्लस का नोड है उसमें आपको एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल, फाइव मेगापिक्सल का मैक्रो, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिल जाता है। और रही बात दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा की, तो वन प्लस का जो नोड है उसमें आपको फ्रंट वाली साइड दो कैमरास मिल जाते हैं। जो मेन कैमरा सेंसर है वो बत्तीस मेगापिक्सल का है और आठ मेगापिक्सल का आपको एक वाइड एंगल कैमरा मिल जाता है। तो आप काफी अच्छी वाइड सेल्फीज क्लिक कर सकते हो वन प्लस के नोड से। और जो सैमसंग का गलेक्सी M51 है उसमें आपको थर्टी टू मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है, जो centre line punch hole display में आपको देखने के लिए मिल जाता है। कैमरास के मामले में रियल वाली साइड सैमसंग का M51 अच्छा है और फ्रंट वाली साइड आपको वन प्लस का नोड अच्छा मिल जाता है, क्योंकि दोनों में जो आपको रियर कैमरा है फ्रंट वाली साइड वो सेम मिल जाता है। बट वन प्लस के नोड में आपको एक एडवांटेज मिल जाती है कि इसमें आपको आठ मेगापिक्सल का एक अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा मिल जाता है, जिससे आप काफी अच्छी वाइड सेल्फीज क्लिक कर सकते हो। और रही बात दोनों स्मार्टफोन की बैटरी की, तो वन प्लस का जो नोड है उसमें आपको चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम ए एच की बैटरी मिलती है, जिसमें आपको थर्टी वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। जबकि सैमसंग गैलेक्सी M51 में आपको सात हज़ार एम ए एच की बैटरी मिलती है, जिसमें आपको ट्वेंटी फाइव वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पर बैटरी के मामले में आपको सैमसंग का गैलेक्सी M51 अच्छा मिल जाता है, जबकि जो फास्ट चार्जिंग है वो आपको वन प्लस के नोड में अच्छी मिल जाती है। तो वन प्लस के नोड में आपको थर्टी वोट की वोक फ्लैश चार्ज का सपोर्ट मिल जाता है, जो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। तो यहाँ पर जो चार्जिंग थी वो थोड़ी फास्ट देनी चाहिए थी सैमसंग को, क्योंकि वह काफ़ी बड़ी बैटरी दे रहे हैं। तो यहाँ पर जो चार्जिंग है वो इतनी ज़्यादा फास्ट नहीं मिलती। रही बात दोनों स्मार्टफोन के एंड्रॉइड वर्जन की, तो दोनों में ही आपको एंड्रॉइड टेन का सपोर्ट मिलता है। सैमसंग का जो M51 है उसमें सैमसंग की कस्टम रोम वन you आई का सपोर्ट मिल जाता है, जबकि जो वन प्लस का नोड है उसमें आपको ऑक्सीजन ओएस का सपोर्ट मिल जाता है, जिससे आपको काफी अच्छा स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस देखने के लिए मिल जाएगा। तो मेरे ख्याल से जो आपको एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस मिलेगा वो वन प्लस के नोड में अच्छा मिलेगा, क्योंकि उसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस मिलता है। तो आपको जो ऑक्सीजन ओएस है वो पूरा का पूरा स्टॉक एंड्रॉइड जैसा देखने के लिए मिलता है। तो मेरे ख्याल से जो आपको एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा मिलेगा वो वन प्लस के नोड में मिलेगा। रही बात दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर की, तो दोनों में ही आपको जो प्रोसेसर है वो स्नैपड्रैगन के मिल जाते हैं। वन प्लस के नोड में आपको स्नैपड्रैगन का सेवन सिक्सटी फाइव जी वाला प्रोसेसर मिलता है, जिसमें आपको फाइव जी का इनबिल्ट सपोर्ट मिल जाता है। जबकि जो सैमसंग का M51 है उसमें आपको स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी वाला प्रोसेसर मिलता है, जो आपको इतना भी ज़्यादा पावरफुल नहीं मिलता। अगर आप दोनों प्रोसेसर्स को कंपेयर करोगे तो मेरे ख्याल से स्नैपड्रैगन का जो सेवन सिक्सटी फाइव जी वाला प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और इसमें आपको फाइव जी का इनबिल्ट सपोर्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। अगर इंडिया में फाइव जी आता है तो आपका जो स्मार्टफोन है वो फाइव जी एनेबल होगा, जबकि जो सैमसंग का गैलेक्सी M51 है उसमें आपको फाइव जी का सपोर्ट नहीं मिलता। तो परफॉर्मेंस और कनेक्टिविटी के मामले में आपको वन प्लस का नोड अच्छा देखने के लिए मिलता है। तो गाइज अब बारी आती है कि कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। तो अगर आप चाइनीज स्मार्टफोन को नहीं लेना चाहते तो आप वन प्लस के नोड को छोड़कर सैमसंग गैलेक्सी M51 के साथ जा सकते हो। और अगर आपका बजट सिर्फ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ ही है तो आप सैमसंग गैलेक्सी M51 के साथ जा सकते हो, क्योंकि उसमें आपको six G B RAM one twenty eight G B की स्टोरेज मिलती है, जबकि जो वन प्लस का नोड है उसमें आपको सिक्स जी बी की रैम, सिक्सटी फोर जी बी की स्टोरेज मिलती है। और अभी तक जो six G B RAM sixty four G वाला वेरिएंट है वन प्लस के नोट का, वो अभी तक फर्स्ट सेल में नहीं आया है। तो मेरे ख्याल से आपको सैमसंग के गलेक्सी M51 के साथ जाना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि परफॉर्मेंस के मामले में आपको वन प्लस का नोट अच्छा मिलेगा, कैमरास के मामले में आपको वन प्लस का नोट भी अच्छा मिल जाएगा, सैमसंग गलेक्सी M51 भी अच्छा मिल जाएगा। तो ये आपका डिसीजन होगा कि आपको कैसा चाहिए, आपको परफॉर्मेंस चाहिए या बैटरी बड़ी चाहिए, तो आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा स्मार्टफोन परचेज करना चाहिए। तो गाइज I hope कि आपको ये कंपैरिजन अच्छा लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और साथ ही बेल को दबा दीजिए ताकि आप आने वाले अपडेट को मिस ना करें। Thank you.